So hello everyone, ये आज के दिन का पहला वीडियो है। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल नोटिफिकेशन प्रेस करके ऑल पे सेट कर दो एंड uh, इसके साथ वीडियो को भी लाइक करो, वीडियो को भी अपने दोस्तों के साथ शेयर करो एंड बाकी यहाँ पे और भी वीडियोस है वो भी आप चाहो तो देख सकते हो। स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। वीडियो में बात करने वाले कमेंट रिक्वेस्ट के बारे में। तो अगर आपको किसी भी स्टॉक में कोई डाउट है आप कमेंट कर सकते हो एंड बता सकते हो कि ये मेरा X Y Z particular stock है, इसका मुझे फंडामेंटल जानना है, बिजनेस टेक्निकल जानना है, या फिर अगर आपका और भी कोई यूनिक डाउट है वो भी आप बता सकते हो। डाउट के बारे में बात करें तो इन्होंने कहा हुआ है कि next video on Bigbloc, तो Bigbloc Construction के ऊपर मेनली वही नाम होना चाहिए। हाँ, big block Bigbloc Construction के ऊपर हम बात करने वाले हैं। एंड सबसे पहले इसका मार्केट कैप मैं आपको दिखाना चाहूँगा बाईस सौ बयासी, मतलब अराउंड तेईस बाईस सौ कह रहा हूँ सॉरी बारह सौ, तो वन टू एट टू लगभग तेरह सौ करोड़ का इसका मार्केट कैप है। एक स्मॉल कैप कंपनी है, रिस्क बहुत ज़्यादा है और रिकमेंडेशन मैं नहीं दे रहा हूँ वीडियो में, किसी भी तरह का कोई रिकमेंडेशन नहीं है, प्योरली जो वीडियो है वो एजुकेशनल पर्पज से मैं बना रहा हूँ। इस वीडियो में बात करने वाले हैं फंडामेंटल्स के बारे में एंड टेक्निकल्स के बारे में। अगर आपको इसका बिजनेस जानना है अगेन कमेंट it down, अगर आपको जानना है मैं कमेंट करना, मैं बना दूंगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस पे मैं कंसोलिडेटेड नंबर्स को देख रहा हूँ। यहाँ पे एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है इस आ, खासकर इस स्टॉक में जो आपको यहाँ पे सीखना चाहिए एंड इससे आपको एक अलग आ, देखो यार, अब बात क्या है पता है, बात यह है कि कुछ छोटी छोटी चीज़ें होती है, ठीक है। देखो आ, मैं थोड़ा सा दो मिनट आपका लेना चाहूँगा, इंपॉर्टेंट बात है और ऑफ the topic नहीं है, ऑफ the topic नहीं है, बट आपको इससे कुछ सीखने मिलेगा। ये है एक मान लो नॉलेज है, ठीक है, <clears throat> sorry, ये एक नॉलेज है जिसमें आ, इसमें क्या क्या है, इसमें एक है आपका आ, मान लेते हैं आर ओ ई, एक है सेल्स ग्रोथ, एक है प्रॉफिट ग्रोथ, एक है मार्जिन, एक है अदर इनकम, एक है रिजर्व्स, एक है कैश फ्लो, एक है इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन, ठीक है। और ये सब मान लो कंस्टिट्यूएंट्स हैं, ठीक है, जो आपको पता होना चाहिए अगर आप फंडामेंटल कर एनालिसिस कर रहे हो तो, ठीक है। और उसके बाद इन्वेंट्री, फिर इन्वेस्टर का शेयर होल्डिंग पैटर्न, ये सब होगी मेन चीज़ें, ठीक है। ये सब तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। इसके साथ भी अब देखो ये सब तो सबको पता है यार, ये चीज़ें तो सबको पता है, लेकिन कुछ छोटी छोटी चीज़ें होती है, अगर ये आपको पता चल जाए ना, मेन जो काम होता है वो इन्हीं का होता है, ठीक है, मेन काम इन्हीं का होता है। एंड इस तरह से एक छोटी सी चीज़ जो मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ, और ये चीज़ें आपको ब्रॉडली पता नहीं चलती है, अगर आप देखोगे how to do fundamental analysis वो आपको ब्रॉड बताएंगे, लेकिन हाँ इन डेप्थ अगर आपको जानना है, अगर आपको एक एक चीज़ पकड़नी है, जो प्लस पॉइंट्स होते हैं वो पकड़ने हैं, तो आपको इन इन डेप्थ जाना होगा, ठीक है, इन डेप्थ। पहला सेल्स, यहाँ पे अगर आप देखोगे सौ, एक सौ उन्नीस, एक सौ तीन, एक सौ पैंसठ, सॉरी एक सौ पचहत्तर, दो सौ एंड अभी एक सौ निन्यानवे। यहाँ पे दो हज़ार उन्नीस से दो हज़ार उन्नीस से टी टी एम अगर मैं देखूं, ठीक है, या फिर अगर मैं मार्च तेईस भी देख रहा हूँ, चलो ठीक है हटाओ टी टी एम, कितना साल कितना साल हो गया, एक दो तीन चार, और अगर आप टी टी एम को काउंट करोगे तो पाँच पाँच साल में कितना हुआ, डबल हुआ। पाँच साल में डबल, क्या डबल हुआ, सेल्स। पाँच साल में सेल्स डबल मतलब बहुत ज़्यादा जो है आप कह सकते हो स्लो ग्रोथ है, ग्रोथ बिल्कुल भी नहीं है, एकदम बहुत ही स्लो ग्रोथ है, और कंपनी के हिसाब से तो बिल्कुल स्लो ग्रोथ है ही। नेट प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पे अगर आप देखोगे माइनस वन था, फिर दो हुआ, दो हुआ, सोलह, तीस, अट्ठाईस। नेट प्रॉफिट का क्या हुआ, नेट प्रॉफिट तो मल्टीपल्स में कितने मल्टीपल्स में चला गया, ठीक है। अगर आप मार्जिन देखोगे तो जो मार्जिन पहले सात नौ परसेंट का था अब वो पच्चीस परसेंट का हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे आप आगे देखना ई पी एस क्या हुआ, यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट थ्री फाइव था, उसके बाद धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते लगभग चार रुपये तक पहुंच चुका है, चार सवा चार रुपये तक ये पहुंच चुका है। तो इससे क्या समझ में आया कि इसमें सेल्स ग्रोथ तो नहीं है लेकिन प्रॉफिट ग्रोथ बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है। और यहाँ पे आर ओ ई भी अगर आप देखोगे, मैं आपको आगे बताऊंगा, आर ओ ई भी बहुत ज़्यादा है। सेल्स ग्रोथ के परसेंटेज पे आते हैं, पाँच साल का दस साल का परसेंटेज है नहीं, तीन साल का उन्नीस परसेंट बहुत कम, ठीक है, बहुत कम भी नहीं, मैं बोलूँगा not bad, not bad मतलब ठीक है यार चल जाएगा, हटाओ कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल ही आप कह सकते हो एवरेज, ठीक है, ओके ओके ये है। और टी टी एम में माइनस टू परसेंट, ये तो बिल्कुल ही बेकार है। प्रॉफिट ग्रोथ में अगर देखोगे तो तीन साल का प्रॉफिट ग्रोथ है वन थर्टी टू परसेंट, ठीक है, तीन साल का प्रॉफिट ग्रोथ एक सौ बत्तीस परसेंट, मतलब अगर आप यहाँ पे देखोगे आपको समझ में आएगा, यहाँ पे जो है एक सौ तीन था, ठीक है, एक सौ तीन से एक सौ पचहत्तर हुआ, लेकिन यहाँ पे जो है नेट प्रॉफिट वो आठ गुना हो गया, एट टाइम्स, दो से सोलह, ठीक है, एक सौ पचहत्तर से दो सौ, मतलब कितना बढ़ा, पच्चीस करोड़ बढ़ा, ठीक है, पच्चीस करोड़ यहाँ पे ऐड हुआ, यहाँ पे कितना बढ़ गया, यहाँ पे डबल हो गया ये, ठीक है, इंटू टू डबल हो गया। तो ठीक है, आप अगर परसेंटेज कैलकुलेट करके देखना आपको समझ में आ जाएगा मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। मतलब टॉप लाइन से बॉटम लाइन बहुत ज़्यादा बढ़ता है, इससे क्या होता है, ई पी एस ग्रोथ आता है। एंड ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि आर ओ ई इंक्रीज हो रहा है, तीन साल का थर्टी सेवन परसेंट है, जो कि ऑब्वियसली थर्टी सेवन परसेंट तीन साल का बहुत अच्छा है, लेकिन लास्ट ईयर का ये फिफ्टी परसेंट हो चुका है, जो कि और भी ज़्यादा है, तो ये बहुत अच्छी बात है। अब देखो बात आगे की ये है कि ये सस्टेन करेगा नहीं करेगा वो आगे की बात है, और जितना मुझे लगता है कि हाँ इसे कहीं ना कहीं थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है आगे जा करके, ठीक है, थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है, लेकिन अगर ये इस तरह अगर सस्टेन कर लेती है तो इसको सेल्स ग्रोथ तो इंक्रीज करना ही होगा, ठीक है, क्योंकि इस तरह के सेल्स ग्रोथ पे इस तरह का प्रॉफिट ग्रोथ कंपनी ज़्यादा नहीं ला सकती है, ठीक है, ये तो नॉर्मल सी बात है यार, क्योंकि अगर एक टाइम पे ऐसा होगा कि सेल्स से ज़्यादा प्रॉफिट तो नहीं हो सकता ना, ठीक है, या बराबर भी नहीं हो सकता। आप खुद सोचो, सेल्स है, रेवेन्यू कर रही है कंपनी सौ करोड़ का, सौ करोड़ का रेवेन्यू और सौ करोड़ का प्रॉफिट, यार ऑब्वियसली एक्सपेंसेस कुछ तो होंगे ना, तो वो चीज़ है।
तो यहाँ पे ये चल सकता है, बट हाँ कंपनी को at the end sales growth improve करना होगा। सेल्स ग्रोथ अगर इंप्रूव नहीं करेगी तो ये जो है फिर प्रॉब्लम करेगा आगे चल करके, ठीक है। फिर प्रॉफिट ग्रोथ आर ओ ई में ही अपने आप प्रॉब्लम आना स्टार्ट हो जाएगा। और ये चीज़ मैंने क्यों बताया एंड वो स्पेशल बात किया था तो वो वो मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा, क्योंकि मुझे भी यार थोड़ा सा आप कह सकते हो ना व्यू चाहिए, तो आप वीडियो को देखो और और कोई क्लिकबेट वाली बात नहीं है, मैं आपको बताऊंगा सच में। रिजर्व्स के बारे में अगर बात करें तो देख सकते हो रिजर्व्स लगातार इंक्रीज हो रहे हैं, इकसठ करोड़ के रिजर्व्स हैं, इक्यासी करोड़ सत्तासी करोड़ का बोरोइंग्स है। और ऐसे भी यार माइक्रो कैप कंपनीज में बोरोइंग ज़्यादा होती है और इसमें भी लॉन्ग टर्म बोरोइंग ज़्यादा है, शॉर्ट टर्म बोरोइंग कम है। बेसिकली कंपनी जो है, मैं आपको एक बार दिखा दूँ, शायद मैंने दिखाया नहीं, कंपनी जो है कंस्ट्रक्शन के रिलेटेड कुछ काम करती है। कंपनी क्या करती है, sale and marketing of A A C, मतलब यहाँ पे क्या होता है एरेटेड ऑटोक्लेव्ड कंक्रीट ब्लॉक्स, ठीक है, इसका कंपनी सेल करती है। और कंपनी जो है these A A C blocks are marketed by Next Block नाम से कंपनी इस चीज़ को बनाती है, ठीक है। तो कंपनी एक आप कह सकते हो कि हाई कैपिटल वाली कंपनी है एंड इसमें मैं आपको बताता ही हूँ कि लॉन्ग टर्म बोरिंग जनरली इसमें ज़्यादा ही देखने मिलती है। और वैसे भी नॉर्मली भी जो माइक्रो कैप्स है या फिर स्मॉल कैप्स है, जो छोटे कंपनीज होते हैं उसमें पैसे की ज़रूरत होती है। और अगर आप सी डब्ल्यू I P देखो कि कंपनी का recently C W I P भी चल रहा है। इन्वेस्टर्स के ऊपर चलते हैं तो सेवेंटी परसेंट का होल्डिंग पहले प्रमोटर के पास था, सेवेंटी या सेवेंटी वन कह लो, अभी लगभग seventy two point two seven percent का होल्डिंग हो चुका है। मतलब होल्डिंग यहाँ पे बीच में अगर आप देखोगे इस जगह पे तो होल्डिंग इंक्रीज हुई है, जो कि बहुत अच्छी बात है। और पब्लिक की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो पब्लिक जो है पहले ज़्यादा था, अब कम हुआ है। और बीच में कोई F I S D I S N I S कुछ नहीं है, कुछ नहीं है। पब्लिक की बात करें सत्ताईस परसेंट या फिर अट्ठाईस परसेंट पब्लिक है। इसमें भी अगर मैं देखूँ तो देखो चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, मैं ग्यारह या बारह मान के चलता हूँ, ठीक है। अगर मैं जो भी मान लूँ, चलो बारह मानते हैं, तो अप्रॉक्सीमेटली मैं मान रहा हूँ, ठीक है। ट्वेंटी सेवन में से अगर मैं ट्वेंटी एट में से अगर मैं ट्वेल्व माइनस कर दूं तो यहाँ पे हो जाता है आपका सिक्सटीन, ठीक है। सिक्सटीन परसेंट जो यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर के पास है, which is very low. मैं हमेशा कहता हूँ रिटेल इन्वेस्टर के पास जितना कम उतनी बढ़िया बात। तो और प्रमोटर के पास मैं हमेशा कहता हूँ माइक्रो कैप स्मॉल कैप में सेवेंटी परसेंट की होल्डिंग होनी चाहिए, उससे ज़्यादा हो तो बहुत अच्छी बात है। तो यहाँ पे उससे ज़्यादा है, तो शेयर होल्डिंग पैटर्न तो बहुत अच्छा है, ठीक है। बैलेंस शीट भी मुझे सही लगा, कोई दिक्कत नहीं है, नॉर्मल सा है, अच्छा है। मैंने आपको बता दिया कि प्रॉफिट एंड लॉस में मुझे कैसा क्या लगा, क्या प्रॉब्लम लगता है, क्या अच्छा लगता है, सब बता दिया। अब यहाँ पे आता है टेक्निकल्स में। अगर आप देखोगे तो स्टॉक प्राइस कितना ज़्यादा भागा है, देखो कितना ज़्यादा भागा है, देख सकते हो आप। अगर मैं एक बार को थोड़ा कैलकुलेट भी करूँ, यहाँ से ही कर रहा हूँ, ठीक है, दो हज़ार इक्कीस से ही कर रहा हूँ कैलकुलेट, तो दस गुना हो गया पैसा आपका, आपका पैसा टेन टाइम्स दस गुना हो चुका है आपका पैसा, आप समझ रहे हो इस बात को। एंड uh, अगर यहाँ पे आप देखोगे थोड़ा सा, अगर मैं आपको दिखाऊं तो स्टॉक कहाँ से बढ़ना स्टार्ट हुआ, लगभग यहाँ से अगर मैं देखूँ दो हज़ार उन्नीस के बाद दो हज़ार बीस से अगर आप देखोगे तो ये बढ़ना स्टार्ट हुआ थोड़े अच्छी तरीके से। और यहाँ पे अगर आप देखोगे इन्वेस्टर्स प्रेजेंटेशन में, तो यहाँ पे एक बार मैं आपको दिखाता हूँ, देखो सेवेंटी पॉइंट एट वन था और उसके बाद शेयर्स कब लिए गए, अराउंड आप कह सकते हो कि ट्वेंटी ट्वेंटी वन के सेकेंड हाफ में, ठीक है, और ट्वेंटी ट्वेंटी टू के स्टार्टिंग में। तो ट्वेंटी ट्वेंटी वन का सेकंड हाफ मैं एक बार यहाँ पे टेक्निकल्स में खोजने की कोशिश करता हूँ। तो ये देख सकते हो, ये है ट्वेंटी ट्वेंटी वन, ये है ट्वेंटी ट्वेंटी वन का second half and twenty twenty two का फर्स्ट हाफ, मतलब ये वाला जगह, ठीक है, ये वाला जगह जो है ये है आपका जहां पे शेयर्स बाई करे गए थे। और यहाँ पे क्या हुआ, इसके बाद ही देखो, इनफैक्ट जब प्रमोटर्स ने बाइंग करा उसके बाद से जो तेजी आई है देख सकते हो, ठीक है, उसके बाद से जो तेजी आई है, मैं एक बार आपको फिर से देखो ट्वेंटी ट्वेंटी वन का second half and twenty twenty two का फर्स्ट हाफ मैं एक बार मार्क करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो रीजन है यहाँ पे मेनली बाइंग हुई है एंड उसके बाद जो तेजी आई है आप देख सकते हो। इसीलिए लोग प्रमोटर होल्डिंग को पॉजिटिव मानते हैं, ठीक है। पहला पॉइंट मैं एक बताने वाला था, अब दो बताऊंगा, क्योंकि जो लोग वीडियो को एंड तक देख रहे हैं उनका फायदा होना चाहिए, क्योंकि मेरा फायदा है ना वीडियो को एंड तक देखोगे तो। अब देखो पहला पॉइंट, अगर प्रमोटर होल्डिंग बाइंग हो रही है तो अगर आपके मन में ये सवाल आ रहा है कि यार इससे होता क्या है, तो बहुत केसेस में, अब ऐसा नहीं कि हर केस में यही होगा, ठीक है, सौ में से सौ केस में या निन्यानवे केस में ऐसा होगा, नहीं होता है, बहुत कम होता है, बट हाँ ये चीज़ होती है। और ये चीज़ आपको पता कैसे चलेगी, वही है <clears throat> sorry वही है जो मैंने कहा, प्रमोटर होल्डिंग बाइंग हो रही है, मतलब हो सकता है कुछ ऐसी तेजी आपको देखने मिल जाए, तो वो चीज़ है, इसीलिए लोग प्रमोटर होल्डिंग को पॉजिटिव मानते हैं, पहली बात। दूसरी बात, यहाँ पे अगर आप देखोगे, आप बोलोगे यार यहाँ पे मैं आता हूँ दो हज़ार इक्कीस में, चलो यहाँ पे मैं आ गया दो हज़ार इक्कीस में, दो हज़ार इक्कीस से दो हज़ार तेईस तक, ठीक है, या फिर अगर आप टी टी एम को भी इंक्लूड करोगे, अगर आप टी टी एम को भी इंक्लूड करोगे तो यहाँ पे तो सेल्स बस डबल हुआ है, सेल्स तो यहाँ पे डबल हुआ है, लेकिन स्टॉक इतना भाग गया, क्यों भागा? मैं हमेशा कहता हूँ ई पी एस ग्रोथ, अगर ई पी एस ग्रोथ नहीं है, अगर सेल्स बढ़ रहा है लेकिन प्रॉफिट नहीं आ रहा है, ई पी एस ग्रोथ नहीं है, कुछ नहीं होने वाला है। और हमेशा ऐसा नहीं होता है, बट कभी कभी ऐसा भी होता है। इसीलिए मैं हमेशा कहता हूँ थोड़ा सा कि आपको जो है आर ओ ई के ऊपर फोकस करना चाहिए। अगर आर ओ ई बढ़िया है, अगर आर ओ ई बढ़िया है तो आर ओ ई क्या करता है, वो डायरेक्टली अफेक्ट करता है ई पी एस ग्रोथ पे, और अगर ई पी एस ग्रोथ आता है तो स्टॉक बहुत भागता है। और देखो अब ऐसा नहीं है कि सेल्स नीचे जा रहा है, ई पी एस ऊपर जा रहा है तो स्टॉक भागेगा, ऐसा नहीं होगा। अगर सेल्स थोड़ा कम भी ऊपर जा रहा है एंड ई पी एस अगर ज़्यादा ऊपर जा रहा है तो ये एक पॉजिटिव बात है, इससे जो है स्टॉक जो है इस तरह से भाग जाता है। इसीलिए मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि ई पी एस ग्रोथ भी देखा करो, क्या ई पी एस ग्रोथ आ रहा है, क्या ई पी एस ग्रोथ आ रहा है, ई पी एस ग्रोथ आना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और यही चीज़ होता है देखो कि सेल्स ज़्यादा, देखो सेल्स बहुत ही कम बढ़ा, मैं तो कह रहा हूँ मुझे तो पसंद ही नहीं आया इतना सेल्स ग्रोथ, लेकिन क्योंकि ई पी एस ग्रोथ काफ़ी अच्छा था, दो करोड़ का नेट प्रॉफिट अट्ठाईस करोड़ का हो गया, ठीक है, चौदह गुना हो गया, फोर्टीन टाइम्स हो गया नेट प्रॉफिट। तो और ई पी एस भी अगर आप देखोगे कितना हो गया था, देखो पैंतीस था। आप एक बार एक काम करते हैं, डिवाइड करते हैं, ठीक है, मैं जस्ट कैलकुलेटर खोल लेता हूँ अपने फ़ोन पे एंड डिवाइड करते हैं इसको फोर पॉइंट टू एट को, ठीक है, जीरो पॉइंट थ्री फाइव से, four point two eight divided by zero point three five, तो यहाँ पे हो जाता है बारह, ठीक है, ट्वेल्व पॉइंट टू टू होता है कुछ, तो मैं मान के चलता हूँ बारह गुना। तो यहाँ पे जो है ई पी एस वो बारह गुना हो गया, और इसी वजह से आपको जो है आ, जो मूवमेंट है, ठीक है, दो हज़ार बीस से अगर आप देखोगे दो हज़ार बीस से एक बार देख लेते हैं कितना हुआ था। यहाँ पे दो हज़ार बीस यहाँ पकड़ लेते हैं एक बार, ये जगह यहाँ से अराउंड देख सकते हो कितना इंक्रीज हुआ, आप खुद देख सकते हो थर्टी फाइव टाइम्स, ठीक है। तो ई पी एस जितना बढ़ता है उससे बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है अगर इस तरह का ग्रोथ आपको मिले तो, ठीक है यार। इन्हीं सब के साथ एंड करते हैं वीडियो को, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। एंड दो बातें आपको पता चली, पहला क्या कि प्रमोटर होल्डिंग बढ़ने का क्या मतलब होता है जो आपको यहाँ पता चला, क्योंकि यहाँ प्रमोटर ने बाई किया फिर क्या हुआ देखो, ठीक है। दूसरा चीज़ यहाँ पे जो है ई पी एस ग्रोथ कितना मैटर करता है, मैंने आपको दिखाया कि सेल्स ग्रोथ था नहीं इसमें कुछ खास, बहुत ही कम था, लेकिन ई पी एस ग्रोथ बहुत अच्छा था, बहुत अच्छा था, इसी वजह से क्या हो गया। तो अब देखो, अब मुझे भी लगता है थोड़ा सा कि अब ये थोड़ा ओवर वैल्यूड हो गया है। एंड देखो वही है, अब जब तक ग्रोथ रहेगा ना, ई पी एस ग्रोथ जब तक है तब तक स्टॉक भागेगा, जैसे ई पी एस ग्रोथ गिरा वैसे स्टॉक फंसेगा, रुकेगा। इनफैक्ट अभी भी देखो थोड़ा फंसने लगा है, ठीक है। और अगर मैं वापस से आ जाऊँ यहाँ पे, तो यहाँ पे आप देख सकते हो क्या हो रहा है, थोड़ा सा तीस का अट्ठाईस या दो सौ का जो है दो सौ ही रह गया है, तो सेल्स ना बढ़ा ना प्रॉफिट बढ़ा, इसी वजह से थोड़ा कुछ हद तक फंसता हुआ हमें दिख रहा है। अब आगे देखते हैं क्या होता है। सीधी बात है, ग्रोथ रहेगा, ई पी एस ग्रोथ रहेगा, स्टॉक ऊपर भागेगा, बहुत ऊपर भागेगा, और अगर नहीं है तो स्टॉक नीचे गिर जाएगा। एंड करते हैं वीडियो को, रिकमेंडेशन कुछ नहीं है। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं किसी और वीडियो में, बाय बाय, जय हिंद and thanks for watching.